तो आज मैं आपको सिखाती हूं कि मलाई में से मखन कैसे निकालते हैं तो सबसे पहले आप देख रहें कि यह हैंड ग्लेंडर है और इसमें पहले सब थोड़ा सा पानी एड़ करेंगे पानी एड़ करने के बाद फिर इसको हैंड ग्लेंडर से मिक्स कर देंगे ध्यान रहें कि इसको कुछ समय पहले फ्रीज में से निकाल कर रख लें तो इसको मिक्स कर देंगे इसको दोनों साइड को गुमाना है इधर को भी और इधर को भी दोनों साइड को इसको गुमाना है तब ही मक्खन जल्दी से निकलेगा और ऐसे करने से मक्खन बहुत जल्दी निकलता है आप एक बार ट्राए जरूर करें इसमें लाश्ट में थोड़ा सा पानी और एड़ कर दें इसे अब टाइम नहीं लगेगा एक बार और इसको राउंड राउंड घुमा दें और इसको अब देखिए आपका मक्खन तैयार है ऐसा करने से बहुत जल्दी ही मलाई से मक्खन निकल आता है आप लोग इसको एक बार ट्राए जरूर करें और अगर आप चाहते हैं कि मैं इसको मक्खन को गरम कैसे करते हैं कि ये भी आपको बताओं तो आप प्लीस मुझे कमेंट ब बताओं मैं आपको ये भी बता दूँ अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीस मेरी वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सस्क्राइब करना ना भूलें मिलती हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई झार आपको वीडियो सास्टा पतास्ट वीडियो मलेज एक कर्णा झाल और ke अपक्रों में ग不好 झाल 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 झाल